हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel gram panchayat ki jankari में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में यूपी ग्राम पंचायत चुनाव 2020 को लेकर संपूर्ण प्रकार की आपको जानकारी बताने वाले हैं, जिसमें सरपंच को लेकर कौन कौन से फॉर्म जमा करवाने होंगे, यानी कि सरपंच और वार्ड पंच को कौन कौन से फॉर्म जमा कराने होंगे, किस जाति को जाति प्रमाण पत्र की जरूरत होगी, क्या मूल निवास प्रमाण पत्र की आवश्यकता होगी या नहीं होगी, हमारी जो आयु कितनी होनी चाहिए, सबको लेकर यानी कि सभी फॉर्म आपको कौन कौन से फॉर्म जमा करवाने होंगे। क्योंकि फॉर्म अगर अभी से अगर आप तैयारी नहीं करोगे, यूपी ग्राम पंचायत चुनाव 2020 के अंदर अगर आप प्रधानी या फिर वार्ड पंच के लिए उम्मीदवार हो या फिर bdc chunav के लिए किसी भी प्रकार से उम्मीदवार हो, तो आपको ये वीडियो अंत तक जरूर देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको कंफर्म जानकारी मिल जाएगी, जिससे आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने हैं या फिर जो नियम अभी तक आपको नहीं पता है उस नियमों को आप यहाँ इस वीडियो के द्वारा जान सकेंगे। तो इस वीडियो को मिस नहीं करना है। उससे पहले आपको जानकारी बता दूं दोस्तों, अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना है, जिससे आपको ग्राम पंचायत जुड़ी जितनी भी जानकारियां होंगी वो आपके आपके मोबाइल पर मिलती रहेंगी। सबसे पहली जानकारी बता दूं, सरपंच या वार्ड पंच के लिए जो फॉर्म भरे जाते हैं, आप सभी जानते होंगे कि सरपंच और वार्ड पंच के लिए अलग अलग फॉर्म भरे जाते हैं। तो उन फॉर्म का नाम क्या होता है, क्योंकि उन फॉर्म को हमको नोटरी करवा कर देना होता है, तो उसको लेकर आपको जानकारी बता दें कि सबसे पहला जो फॉर्म होता है नाम निर्देशक पत्र प्रारूप 4, यानी कि नाम निर्देशक फॉर्म नंबर 4 होगा। उसके बाद आपको दूसरा जो फॉर्म होता है जो संतान संबंधित होता है और अपराध संबंधित, यानी कि अगर आपने लाइफ टाइम कभी भी कोई अपराध किया होगा, यानी कि पहले अगर आपके नाम पर कोई केस दर्ज किया हुआ होगा, तो उसको भी आप प्रारूप नंबर 4 के ग भाग में अंदर आपको वो बताना होगा कि मेरे नाम पर ये केस नंबर चल रहा है और केस नंबर की जो आईडी होती है वो आपको बतानी होगी। और संतान कितनी है आपकी, 2 संतान है, 3 संतान है, वैसे तीसरी संतान वाला चुनाव नहीं लड़ सकता है, तो आपको 2 संतानें वहाँ पर लिखनी होंगी, या फिर आपके संतान संबंधित जो भी जानकारियाँ हैं वो वहाँ पर देनी होंगी। अब बताते हैं आपको तीसरा जो फॉर्म होता है वो क्रियाशील स्वच्छ शौचालय की घोषणा, यानी कि आपका जो घर पर जो शौचालय है वो जो शौचालय क्रियाशील यानी कि वो चालू है, अभी वो हम उपयोग में ले रहे हैं, ये आपको लिख कर देना होगा। जो आपको अगर नहीं देते हैं तो आपका जो यूपी ग्राम पंचायत चुनाव के अंदर अगर आप प्रधानी चुनाव लड़ रहे हैं या फिर वार्ड पंच का जो चुनाव लड़ रहे हैं उसके अंदर आप आवेदन नहीं कर पाएंगे, या फिर अगर आप आवेदन कर दिया है और ये फॉर्म आपने सबमिट नहीं किया है तो आपका आवेदन तुरंत निरस्त कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं उपाबंध, जो पहला एक होता है यानी कि फर्स्ट होता है वो बी नंबर, यानी कि पहला उपाबंध फॉर्म नंबर फर्स्ट बी का होगा। वो किसको भरना होगा, तो वो सिर्फ केवल जो सरपंच उम्मीदवार जो होते हैं उन्हीं को भरना होगा। अभ्यर्थी के जो होते हैं उसकी परिवार की जो स्थिति होती है उस पर कितना कर्जा है, चल अचल यानी कि चल भूमि किस छल यानी कि कहने का मतलब वाहन संबंधित जो है उनको छल कहते हैं। अचल यानी कि उसकी भूमि संबंधित जितनी भी जानकारियां हैं, शैक्षणिक योग्यता संबंधी यानी कि कितनी पढ़ाई की है, यानी कि यूपी ग्राम पंचायत चुनाव के लिए तो 8वीं पास की योग्यता रखी गई है, ऐसी बात सामने आई है। तो उसको लेकर भी जानकारी हम अगले वीडियो के अंदर आपको बता देंगे। योग्यता को लेकर इस वीडियो के अंदर आपको बता दें तो 8वीं पास की योग्यता को लेकर बात चल रही है। अब आपको बता दें ये जितने भी फॉर्म है उसको 50 रुपये के स्टाम्प पर आपको कंप्लीट करवाने होंगे, वो भी एक वेरीफाइड नोटरी के द्वारा। जो एक वेरीफाइड वकील होता है उसके बाद पास ही जाकर आपको नोटरी करवानी है, जिससे आपका जो शपथ पत्र होंगे वो सभी मायने रखेंगे, यानी कि वो सभी शपथ पत्र सही तरीके से भरे हुए होंगे। अब आपको बता दूं ये जो जानकारी दूसरी मैं जानकारी बता रहा हूँ सिर्फ केवल सरपंच उम्मीदवार के लिए है, यानी कि ये वार्ड पंच उम्मीदवार के लिए ही है, सिर्फ केवल सरपंच उम्मीदवार के लिए ही मान्य है। इसमें क्या होगा कि sarpanch form passport size photo, यानी कि सरपंच का नाम का एक अलग फॉर्म दिया जाएगा जिसमें आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो देना होगा। इसके बाद आपको शपथ पत्र में अभ्यर्थी का नाम, पता यानी कि उसका निवास स्थान, सभी प्रकार के जो मोबाइल नंबर, जाति प्रमाण पत्र, व्यवसाय, इस प्रकार से जाति प्रमाण पत्र बात करो, जो उनकी जो जाति प्रमाण की पत्र के अलग से बात कर रहा हूँ, पर उससे बता दूँ व्यवसायिक, शैक्षणिक योग्यता, राजनीतिक दलों से अगर कोई संबंध रखते हैं, यानी कि अगर कोई बीजेपी, कांग्रेस, वैसे मैं किसी पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूँ, पर कोई भी अगर कोई दल है, अगर वो चुनाव में जो सरपंच या वार्ड पंच का कहने वाला सरपंच जो उम्मीदवारी कर रहा है वो किस राजनीतिक पार्टी के संबंध रखता है, उसको लेकर एक फॉर्म है उसके अंदर उसको भरना होगा। तो वो फॉर्म सिर्फ सरपंच उम्मीदवार के लिए ही होगा, तो वो भी आपको भरना जरूरी है अगर आप सरपंच उम्मीदवार यानी कि प्रधानी उम्मीदवार के कहने का मतलब खड़े होने वाले हो तो। अब बताते हैं जमानत राशि। आप सभी जानते होंगे अगर आप ग्राम पंचायत चुनाव पहले लड़ चुके होंगे या फिर आपके घर के पास या कोई भी कोई ग्राम पंचायत का चुनाव लड़ चुका होगा तो आप एक बात को जरूर जानते होंगे जमानत राशि पर। आप सभी दिन जानता होगा अगर कोई चुनाव में बहुत कम वोट आते हैं, वो यानी कि बहुत कम, यानी कि 100 में से अगर मान लीजिए 100 वोट की अगर किसी ग्राम पंचायत के अंदर 100 वोट गिरते हैं तो उसके अंदर अगर उसको 3 से 2 ही वोट मिलते हैं तो इसका मतलब कहते हैं ना, आप जानते होंगे कि जमानत राशि भी जब्त हो गई, यानी कि उसको एक जमानत राशि जमा करवानी होती है। तो अगर वो जमानत राशि जब्त कर ली जाती है, अगर उसको कम वोट मिलते हैं तो जमानत राशि को भी जब्त कर दिया जाता है। अब जमानत राशि किस तरह से होती है आपको बता दूं, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं प्रतिभूति निक्षेप राशि, यानी कि जमानत राशि का जो नया नाम होता है कह सकते हो, या फिर जो पुराना जो नाम है उसको कह सकते हैं हम प्रतिभूति निक्षेप राशि कह सकते हैं। वो केवल सरपंच के लिए है, वार्ड पंच के लिए भी अलग अलग होते हैं, 250-300 रुपये होते हैं, जो अगले वीडियो के अंदर आपको कंफर्म जानकारी बता देंगे। 250 रुपये जो होते हैं वो कहने का मतलब पुरुष के लिए होंगे। वार्ड पंच की बात करता हूँ तो, और बाकी 150 रुपये जो होते हैं वो महिला के लिए होते हैं, पर सरपंच के लिए अलग होता है। सरपंच के लिए यानी कि जो बता रहा हूँ मैं OBC SC ST के लिए अलग होते हैं, पर आपको बता दूं जनरल के लिए 500 रुपये सरपंच उम्मीदवार के लिए होते हैं, यानी कि जनरल के लिए होते हैं। अगर जनरल की सीट है तो 500 रुपये अभ्यर्थी के होंगे, यानी कि पुरुष अभ्यर्थी के होंगे, और 250 रुपये जो है महिला अभ्यर्थी के लिए भी होंगे। अब आपका जो OBC ST व्यक्ति और जो होता है उनके बाबत प्रमाण पत्र भी आपको देना होगा। ये प्रमाण पत्र की बात करें तो आपको अपने मुख्यालय पर नामांकित पत्र भरने के बाद आपको रिटर्न अधिकारी के पास जमा कराना होगा। यानी कि कहने मतलब जो आप फॉर्म है आप जो भर रहे हैं वो एक रिटर्निंग अधिकारी के पास आप जो जमानत राशि देते हैं वो रिटर्निंग अधिकारी के पास जमा करानी होगी, और उसके बाद अगर आप चुनाव जीत जाते हैं तो वो राशि जो है वो आपको वापस दी जाएगी। ये भी प्रावधान है, अगर आपको नहीं पता है। पर अगर आपको वोट कम मिलते हैं तो आप हार जाएंगे, अगर तो आपकी जमानत राशि भी जब्त हो सकती है। तो आपको अपने ग्राम पंचायत के अंदर जो चुनाव कर रहे हैं, अगर आप चुनाव के रूप में खड़े हो रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि अच्छी तरह से आपको प्रचार करना है, जिससे आपको अधिक से अधिक वोट मिल सके और आप चुनाव जीत सके। अब बात करते हैं जरूरी सूचना की। आप सभी जानते हो जरूरी सूचना जो है, आप सभी ने देखा भी होगा कि किस तरह से आप जरूरी ये पढ़ा भी होगा। तो आप देख लीजिए, सरपंच या वार्ड पंच पद के लिए जिस आरक्षण सीट से आप चुनाव लड़ रहे हो, यानी कि सरपंच या वार्ड पंच के लिए जो अगर हम आरक्षित सीट से अगर चुनाव लड़ रहे हैं तो आपको जानकारी से बता दूं, उस आरक्षण सीट से आप जो चुनाव लड़ रहे हैं उसकी आरक्षण सीट का जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। अगर जाति प्रमाण पत्र आपके पास नहीं होगा तो उस आरक्षण सीट से आप चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। अगर आपने फॉर्म भर भी दिया तो वो निरस्त कर दिया जाएगा। और आपको और जानकारी बता दें कि ये जो आयु, आप सभी जानते हो उम्मीदवार को आयु को लेकर बहुत सारी जानकारी हमारे सामने आती है कि भाई 18 साल होती है या 21 साल आयु होती है। तो आपको बता दूं उम्मीदवार के जो निश्चित आयु कहाँ गई है वो 21 वर्ष कही गई है। आपको नहीं पता है, अगर आप चुनाव के लिए खड़े हो रहे हैं, यानी कि यूपी ग्राम पंचायत के चुनाव के लिए अगर आप खड़े होने वाले हो तो आपकी आयु 21 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। जो जनवरी 2020 के अंदर चुनाव होंगे तो जनवरी 2020 के अंदर आपकी 21 वर्ष आयु पूर्ण होनी चाहिए। उससे पहले आपको जानकारी बता दूं, वोटर लिस्ट के अंदर भी आपका नाम होना बेहद ज़रूरी है। अगर वोटर लिस्ट के अंदर आपका नाम नहीं है तो भी आप ग्राम पंचायत चुनाव के अंदर भागीदारी नहीं कर पाएंगे, चाहे आपकी जो आयु है वो 21 वर्ष कंप्लीट हो या ना हो। तो इसको भी ध्यान रखना है। आपका नाम वोटर आईडी कार्ड के लिए आवेदन कर देना है, यानी कि वोटर लिस्ट के लिए आवेदन कर देना है। उसके लिए भी मैंने वीडियो बना चुका हूं, तो अगर वो वीडियो नहीं देखा तो वो भी देख लेना है। साथ ही डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दी है कि वोटर आईडी कार्ड में नाम किस तरह जोड़ना है, उसको लेकर भी मैंने जानकारी दे दी है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ जाकर आप उसी पूरी जानकारी पढ़ लेनी है किस तरह से आपको वोटर आईडी कार्ड के लिए आवेदन करना है, यानी कि वोटर लिस्ट के लिए आवेदन करना है।
अब बात कर रहे हैं, ये केवल जो बता रहा हूँ अभ्यर्थी जिसे निर्वाचन क्षेत्र ग्राम पंचायत से चुनाव लड़ रहा है, यानी कि जो भी अभ्यर्थी हैं जिस भी ग्राम पंचायत जो भी निर्वाचन क्षेत्र से अगर चुनाव लड़ रहा है, चाहे वो ग्राम पंचायत का चुनाव हो या फिर कोई bdc का चुनाव हो या जिला पंचायत से चुनाव हो, तो वो उस एरिया का उसकी जो मतदान जो सूची होती है, मतदाता सूची कैसे वोटर लिस्ट जो होती है उसके अंदर उसका नाम होना जरूरी है। क्योंकि यही मैं पहले ही जानकारी बता चुका हूँ। अगर वोटर लिस्ट के अंदर उस ग्राम पंचायत के अंदर वो चुनाव लड़ रहा है और उस ग्राम पंचायत की वोटर लिस्ट में उसका नाम नहीं होगा तो वो उस ग्राम पंचायत के अंदर कोई किसी भी प्रकार का, चाहे वो वार्ड पंच का चुनाव हो चाहे वो सरपंच का चुनाव हो, चुनाव नहीं लड़ सकता है। अब आप बात करते हैं, अगर अभ्यर्थी पहले कोई, मान लीजिए अगर अभ्यर्थी कोई पहले चुनाव लड़ चुका है और वो जीत चुका है, चाहे वो सरपंच चुनाव जीता हो या फिर वार्ड पंच का चुनाव जीता हुआ हो, तो उसका कहने का मतलब वो पंचायत समिति से एक अदेयता प्रमाण पत्र दिया जाता है, उसको लाकर रिटर्निंग अधिकारी के पास जमा कराएगा, तभी उसको नए उम्मीदवार के लिए उसको फॉर्म को लिया जाएगा। यानी कि रिटर्निंग अधिकारी जब तक उसका अदेयता प्रमाण पत्र नहीं लेंगे तब तक उसका उम्मीदवार के लिए जो फॉर्म होता है वो जमा नहीं किया जाएगा, तो उसको भी ध्यान रखना है। और अगली जानकारी बता दूं, मतदाता सूची में मतदान के नाम की प्रविष्ट लिपि के अंदर कोई त्रुटि पाई जाती है, यानी कि जो मतदान की जो लिस्ट होती है, वोटर जो लिस्ट होती है, उसके अंदर अगर मतदाता के नाम या फिर उसकी जाति का नाम या फिर उसके पता के अंदर किसी प्रकार का छोटा मोटा कोई प्रॉब्लम होता है तो रिटर्निंग अधिकारी के द्वारा उस पर किसी प्रकार का कोई ध्यान नहीं दिया जाएगा। सिर्फ उस मतदान सूची के अंदर उसका नाम है या नहीं है उसी को दिखाया जाएगा कि आपका नाम उसके अंदर है, तो तुरंत ही उसको फॉर्म को ले लिया जाएगा, उस फॉर्म को रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। उसकी भी जानकारी आपको मिल चुकी है। अब आपको बताया कि दस्तावेज के अलावा, यानी कि मैंने आपको दस्तावेज बता दिए हैं, अगर आपको वो नहीं पता है तो मैं अगले वीडियो में बता चुका हूं कि आपको कौन कौन से दस्तावेज चाहिए, मैं उसको लेकर पूरा वीडियो बना चुका हूं, तो उस वीडियो को भी आपको देख लेना है। पर आपको बता दूं, दस्तावेज जो पहले बता चुका इसके बाद जो आप मैं बता रहा हूँ वो दस्तावेज आपको जमा नहीं कराना है। पहला तो आपको चरित्र प्रमाण, बहुत सारे ऐसे जानकारी सामने आ रही थी कि चरित्र प्रमाण पत्र की भी जरूरत होगी, तो आपको बता दूं आपको किसी भी प्रकार का चरित्र प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं होगी, ना ही किसी प्रकार के आय प्रमाण पत्र की जरूरत होगी। देखिए, नोटरी किया हुआ आय प्रमाण पत्र की जरूरत होगी, जो मैं पहले फॉर्म बता चुका हूँ उसी आय प्रमाण पत्र आपकी जरूरत होगी। न तो आपको आधार कार्ड की जरूरत होगी, ना ही पैन कार्ड की जरूरत होगी, ना ही भामाशाह कार्ड की, ना ही मूल निवास की जरूरत होगी, ना ही पुलिस सत्यापन की जरूरत होगी। आप इस तरह से कोई आवेदन प्रमाण पत्र की कोई किसी प्रकार का कोई प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं होगी, तो इनको बनाने की आपको किसी प्रकार की जरूरत नहीं है। और आपको बता दूं, नाम निर्देश पत्र का प्रारूप निश्चित होगा, यानी कि जो नाम हमको जो फॉर्म भरते हैं, अपना नाम, जानकारी, जो नाम, एड्रेस वगैरह जो भी जानकारी हम भर रहे हैं, जिसको हम जो फॉर्म हमको रिटर्निंग अधिकारी हमको देता है, जो फॉर्म हमको दे रहा है वो एकदम फ्री होगा। किसी भी प्रकार का रिटर्निंग अधिकारी जो होगा वो आपके पास एक भी रुपया नहीं लेगा, ये आपको पूर्ण तरह से फ्री दिया जाएगा, यानी कि मुफ्त में दिया जाएगा। उस फॉर्म को आप 100 बार भी ले सकते हो, यानी कि 100 बार आप फॉर्म ले सकते हो। पर मैं यही कहता हूँ एक ही बार आपको फॉर्म लेना है, पूरा कंप्लीटली आपको भरना है। अगर आपके पास जो फॉर्म दिया है उस प्रकार से किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो जाती है तो ही आपको दूसरा फॉर्म लेना है, नहीं तो उसी फॉर्म को आपको लेना है, क्योंकि उसमें एक अलग कोड दिया जाता है, उस कोड से ही आपका आवेदन होता है। तो आपको फॉर्म बार बार से नहीं लेना है, क्योंकि फ्री मिलता है तो बहुत सारे फॉर्म ले लेते हैं, यही जानकारी हमारे सामने आती है, तो यही जानकारी होती है। और आपको एक और मैं जानकारी बता दूं कि अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे आपको ऐसी ग्राम पंचायत जुड़ी जानकारी मिलती रहेंगी। साथ ही अगर ये जानकारी अगर आपको समझ में नहीं आ रही या फिर कोई जानकारी आपका दिमाग में नहीं बैठी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरी लिंक दे दी है, तो वहाँ पर जाकर आप लिखित रूप में भी ये जानकारी वहाँ पर आप देख सकते हो। उस ब्लॉग पर आपको कंप्लीटली जानकारी मिल जाएगी यूपी ग्राम पंचायत या फिर भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं सभी राज्यों की ग्राम पंचायत चुनाव को लेकर सभी जानकारी आपको वहां मिल जाएगी, तो उसको भी आपको देख लेना है। तो डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक आपको वही मिलने वाली है, तो वहां पर जाकर क्लिक करते ही आप वहां उस वेब पर चले जाओगे और पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।
ऐसी ग्राम पंचायत की योजना जुड़ी जानकारी पाना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर देना है। उसके नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिखेगा तो आपको सब्सक्राइब कर देना है। सब्सक्राइब के बाद आपको यहाँ पर ऑल का बटन दिखेगा, उस नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर देना है, जिससे ग्राम पंचायत की जितनी भी योजना होंगी या फिर ग्राम पंचायत जुड़ी जितनी भी जानकारी होगी सबसे पहले आपको मिल जाएगी।